हेलो दोस्तों, कैसे हो सब लोग? आई होप सब अच्छे होंगे। तो आरआरबी का कल ही official Update आया और उन्होंने इस पीडीएफ के अंदर बताया है कि जिन बच्चों का waiting list में था उनका 30 जून 2023 तक आपका waiting list clear कर दिया जाएगा। और उन्होंने ये भी बोला है कि 19 दिसंबर 2022 तक जिस जिस जोन में भी वैकेंसी आपके पास पेंडिंग है, जहां पे भी खाली है, वहां पे उन बच्चों को पोस्टिंग दे दी जाएगी। मतलब छह महीने के अंदर waiting list वालों को पोस्टिंग मिल जाएगी। ओके, और दूसरी बात यह है कि उन बच्चों को बिल्कुल भी परेशान नहीं होना कि मतलब 2023 में वैकेंसी आएगी नहीं आएगी। बेटा 2023 के अंदर आपको पता है चुनाव भी है और चुनाव होता है तो वैकेंसी आती है, है ना। तो आप बिल्कुल अपने स्तर पे अच्छे तरीके से प्रिपरेशंस करते रहिएगा। लेकिन आपकी वैकेंसी जल्दी ही एक्सपेक्ट था कि आपके पास मतलब जून से पहले आ जाएगा, लेकिन अब वो बता रहा है अगर ये waiting list वो उससे पहले क्लियर कर देते हैं तो उसी टाइम पे आपकी वैकेंसी आउट हो जाएगी और आप अपने स्तर पे अच्छे तरीके से प्रिपरेशंस करते रहिएगा। 23 में कभी भी आपकी वैकेंसी आ सकती है। ओके, तो चलिएगा, अगर कोई भी डाउट हो तो आप बिल्कुल कमेंट कर, कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। ओके, चलिएगा, thank you.